राजधानी भोपाल से दूर सीम शिवराज सिंग चौहान ने अपने कैबिनेच के साथ मध्यप्रदेश को आत्मी निर्भर बनाने की योजना तयार की इतना ही नहीं सीम ने सभी मंत्रियों को अपने अपने विभागों में इस योजना को गती कैसे मिल सके इसको लेकर भी निर्देश दिये देखे ये खास रपॉर्ट शेहर से दूर शिवराज की कैबिनेट बैठक आत्मी निर्भर एमपी के लिए सीम ने बनाया प्लान निर्भर मधिप्रदेश को लेकर सीम शिवराज अब एक्शन मोड में नजर आ रहे हैं यही कारण रहा कि सीम ने इसे लेकर पूरे कैबिनेट के साथ एक बैठक भी की जो कि राजधानी भोपाल से दूर किसी एकांत इस्थल पर आयोजित की गई बैठक में श्वामिल हुए कैबिनेट मंत्री भूपेंद्र सिंग ने बताया कि सभी मंत्रियों ने अपने अपने विभागों का प्रेजेंटेशन सब के सामने रखा है देखे आज आतु निर्वर्मत प्रदेश को लेकर यहां पर टेबिनेट की बैठक भायोजित की गई है सोबे से ही बैठक चल रही है और मानी मंत्री गर्ण अपने अपने विभागों का प्रेजेंटेशन मानी मुक्वंती जी के समक्षे रख रहा है कि प्रमों पूप से हम देखें को कोरोना काल के समय में अगर सबसे अच्छा काम हुआ है तो वह मध्यप्रदेश के अंदर हुआ है वित्व मंत्री जगदीश देवरा ने बताया कि आत्म निर्भर मध्यप्रदेश के लिए बने रोड मैप पर सभी मंत्रियों के साथ चर्चा हुई है राजस्व और परिवहन मंत्री गोविन सिंग राजपूत की माने तो मध्यप्रदेश देश का पहला ऐसा प्रदेश है जहां सरकार ने सबसे पहले इस योजना का काम शुरू किया है प्रदद्री ब्रजूइंद्र प्रताप सिंग ने बताया कि सभी मंत्रालय आत्म निर्भर मध्यप्रदेश के लिए गंभीरता के साथ काम कर रहे हैं मैं मानता हूं कि आज जो आत्मिर भारत को लेके चिंतन हो रहा है उसका कारण ही कि माननी मोदी जी ने बात उठाई है आज पूरा देश उसको लागू कर रहा है कैबिनेट मंतरी महें सिंग से सोधिया ने बताया कि पी एम मोदी की और से देखे गए आत्म निर्भर भारत के सपने पर हम सभी सियम शिवराट सिंग चौहान की नेतरतु में आगे बढ़ रहे हैं आज की जो मीटिंग है इस में मंतर प्रदेश को आत्म निर्भर बनाने की बात है हमारे प्रधान मंतिवी जरेंद मोधी जी ने भारत गवाद निरो ननानी की बात की है और उसी सपने को लेकर हम सब लोग पानी मुख्वंधी जी के नेतर प्राइब बढ़ दे हैं हम चाहते हैं कि हमारा जिस तरीके से शहहां का विकास हुआ है इसी तरीक हम एक परवेश का भी वनमंत्री विजय शाह ने बताया कि वनमंत्रालय ने आत्मे निर्भर मध्यप्रदेश को लेकर काम शुरू कर दिये हैं साथ ही आगे भी कई अलग-अलग तरह के काम किये जाएंगे मध्यप्रदेश में आज मानी मकमत्र जी ने नए मध्यप्रदेश के दिर्मान के लिए और सारे मंत्रियों की यहां ना सिर्प अनुप्चारी की बैटेक बुलाई बलकि आने वाले समय में हमारे बिवाग का रोड़मेप क्या होगा मद्द प्रदेश की विकास के रोड मेप पर विस्तार से चर्चा करने के लिए आज यहां पर हमें बुलाया गया बन्विबाग की और से जो मेरे दाहितु था मानी मकमंत्री के निर्देश पर जहां हमने लोगों रोजगार के लिए ने संसादन नुरे ने का प्रयास किया वहीं बफर में सफर के रूप में हमने नाइट सफारी भी सुरू करी बफर में भी गालियां सुरू करी और नतीज़ा यह है कि आज जितना गालियां कोई एरिये में जाती थी आज उससे डबल एरिये में गालियां जा रही है गाइड है ड्राइबर है उन सबको रोजगार मिल रहा है राज मंत्री रामकिशोर कावरे ने बताया कि आयूश विभाग में भी प्रदेश में कई रोजगार के अफसर खोले हैं और आगे भी ये सिलसिलाद चारी रहेगा सबसे पहले मैं देश के प्रधान मंत्री मानियो नरेन्द मोदी जी को बढ़ाई देता हूँ जिन्होंने आत्मी में भर देश को बनानी की यूजना और सवरु प्रधम मैं अपने प्रदेश के मुख्यमंत्री अद्रणे शिवरासिन चाहँँ जी को बढ़ाई देता हूँ जिन्होंने इस यूजना को सबसे पहले किसी प्रदेश ने लागू किया तो मद्रदेश ने लागू किया और उस मद्रदेश में लागू किया तो मेरे पास में जो आयू शिवाग है उस आयू शिवाग के माध्यम से हम सब ने ये टाई किया कि हमारे प्रदेश में कैसे र बोज़गार उपलप करा सके हमारे पास में हमारे इस मध्यप्रदेश में हमारा वनों से घिराऊ हमारा जंगल है उस जंगल में बहुत सारी ऐसी जड़ी बूटिया है उस जड़ी बूटिया को प्योग करके हम औस दिन्यमार कर सकते हैं बरहाल अब देखने वाली बात होगी कि मध्यप्रदेश को आत्म निर्भर बनाने के लिए किये जा रहे सरकार के प्रयासों का आगे कितना असर देखने को मिलता है ब्यूरो रिपोर्ट, MP News, भोपाल